दूसरी चीज भी निकल के आई कि आपने एयरक्राफ्ट लीज पे तो लिए, उसके साथ आपने कुछ और एयरक्राफ्ट खरीदने की भी प्लानिंग कर दी। तो जिस समय आपके पास इतने एयरक्राफ्ट हैं, खाली जा रहे हैं, आपने लीज पे भी ले लिए, साथों साथ आपने नए ऑर्डर भी प्लेस कर दिए। जो देश की जनता जानती है कि एयरक्राफ्ट, ये एयर इंडिया का बेड़ा गर्क करने में सबसे बड़ा योगदान किसका रहा, तो सरकार और सरकार के ऐसे मंत्री जिन्होंने कोई प्लानिंग किए बिना एयरक्राफ्ट के एयरक्राफ्ट लिए गए। और अब ये सी बी आई की एफ I R में ही लिखा है कि इसमें कई मिडलमैन हैं, कुछ लोग हैं जैसे दीपक तलवार। दीपक तलवार को कहा जाता है, ई डी खुद चार्जशीट में कहती है कि प्रफुल्ल पटेल जी के ये खास मित्र हैं, he is a dear friend of Praful Patel, और इन्होंने ये सारा लेन देन का पूरी प्लानिंग अरेंजमेंट करी। तो केस दायर हुआ मई दो हज़ार सत्रह में, सी बी आई ने केस दर्ज किया पहले, उसके बाद ई डी ने मनी लॉन्ड्रिंग के एंगल के हिसाब से अपना भी केस फाइल किया। जून दो हज़ार उन्नीस में पहली बार प्रफुल्ल पटेल जी को समन किया जाता है ई डी के द्वारा इस केस में, एक बार समन किया गया। उसके बाद तुरंत बाद अगस्त दो हज़ार उन्नीस में सी बी आई भी समन करती है प्रफुल्ल पटेल जी को इसी केस में। उसके बाद कुछ नहीं होता, पीछे से बातचीत चल रही है एन सी पी अजित पवार फैक्शन की और भाजपा की। अंत पंत में जुलाई दो हज़ार तेईस में जब अजीत पवार गुट एन सी पी से अलग हो जाता है और भाजपा का अलायंस पार्टनर बन जाता है, उसके बाद एक समन नहीं जारी होता, कोई इन्वेस्टिगेशन नहीं होती इस मैटर में। और अब मार्च दो हज़ार चौबीस में यह खबर बात आती है कि इस मैटर को रफा दिया रफा दफा कर दिया गया है, सी बी आई ने इसकी क्लोजर रिपोर्ट फाइल कर दी है।